हेलो एवरीवन, आज के इस video में मैं आपको whatsapp के कुछ useful tricks के बारे में बताने जा रहा हूं। हो सकता है आपको पहले से पता ना हो। अगर video अच्छी लगे तो video को लाइक ज़रूर कर देना और चैनल को SUBSCRIBE भी। WhatsApp की ट्रिक नंबर फाइव, अगर आप WhatsApp के किसी भी ग्रुप में कोई भी पोस्ट करते हैं तो उसको किसने देखा और किसने नहीं ये आपको मालूम नहीं होता। अगर आप इसको मालूम करना चाहते हैं तो इस ट्रिक में देखिए। तो यहाँ मैं एक ग्रुप में हूँ और ग्रुप में मैंने कुछ पोस्ट भी सेंड की है, तो इनमें से एक पोस्ट को मैं सिलेक्ट कर लूँगा। सिलेक्ट करने के बाद मैं क्लिक करूँगा थ्री डॉट्स पर। थ्री डॉट्स पर क्लिक करने के बाद हमने क्लिक करना है इन्फो पर। तो जैसे ही हम इन्फो पर क्लिक करते हैं तो हमारे सामने कुछ कॉन्टैक्ट्स आ जाते हैं, यानी इन लोगों ने ऊपर वाले जो कॉन्टैक्ट्स हैं उन्होंने इस पोस्ट को देखा है और नीचे वाले जो कॉन्टैक्ट्स हैं उनके पास डिलीवर्ड भी हुआ है और कुछ लोग रिमेनिंग भी हैं। WhatsApp की ट्रिक नंबर फोर, अगर आप WhatsApp पर किसी को भी मैसेज करते हैं तो सामने वाला जब भी आपका मैसेज देखता है तो आपको ब्लू टिक शो होती है। उससे आपको मालूम होता है कि उसने आपका मैसेज देखा, लेकिन आपको ये मालूम नहीं होता कि उसने कितनी देर पहले देखा और आपका मैसेज उसकी तरफ किस टाइम डिलीवर हुआ, कितनी देर पहले हुआ। तो ये जानने के लिए इस video को पूरा देखें। तो इसके लिए आपने वो मैसेज सिलेक्ट करना है जिस पर ब्लू टिक्स हों। तो आपने उस मैसेज को सिलेक्ट करके और थ्री डॉट्स पर क्लिक करना है। Then आपने क्लिक करना है इन्फो पर और डिटेल्स आपके सामने होंगी। WhatsApp की ट्रिक नंबर थ्री, अगर आपको WhatsApp पर कोई भी मैसेज करता है और आप वो मैसेज पढ़ लेते हैं तो सामने वाले के पास ब्लू टिक शो हो जाता है। अगर आप चाहते हैं आप मैसेज पढ़ भी लें सामने वाले का और उसके पास ब्लू टिक भी शो ना हो तो ये कैसे होता है इस video में janiye. तो इसके लिए आपने थ्री डॉट्स पर क्लिक करना है और उसके बाद सेटिंग्स पर क्लिक करना है, अकाउंट पर क्लिक करना है, then privacy पर क्लिक करना है। उसके बाद पाँचवें नंबर पर ऑप्शन है रीड रिसिप्ट्स का, आपने उसे डिसेबल करना है। तो जैसे ही आप इसको डिसेबल करते हैं तो आप किसी का भी मैसेज पढ़ लें, सामने वाले के पास ब्लू टिक नहीं आएगी। WhatsApp की ट्रिक नंबर टू, अगर आप WhatsApp यूज़र हैं तो आपको पता होगा कि बिना नंबर सेव किए आप WhatsApp पे किसी से चैट नहीं कर सकते। अगर आप फिर भी बिना नंबर सेव किए चैट करना चाहते हैं तो इस video को आखिर तक देखें, क्योंकि मैंने इसमें इसकी ट्रिक बताई है। तो सबसे पहले यहाँ आप एक ब्राउज़र ओपन करेंगे। ब्राउज़र ओपन करने के बाद आपने सर्च बार में लिखना है W A dot me slash और उसके बाद आपने यहाँ पर नंबर लिखना है। तो मैं यहाँ नंबर लिखता हूँ और उसके बाद आपने प्लस जो है वो काट देना है और उसके बाद आपने कोई स्पेस नहीं रखनी। कंट्री कोड इसमें होना चाहिए, जैसे इंडिया का नाइन वन है, पाकिस्तान का नाइन टू है, तो आपने यहाँ पर कोड रखना है कंट्री वाला और आपने नंबर के बीच में कोई भी स्पेस नहीं छोड़नी। जैसे ही आप पूरा लिख लेते हैं उसके बाद आपने एंटर दबाना है।
तो आपके सामने कुछ इस तरह से खुल जाएगा, chat on WhatsApp with number आ जाएगा यहाँ पर, और उसके बाद आपने क्लिक करना है कंटिन्यू टू चैट। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं तो आप रीडायरेक्ट हो जाते हैं whatsapp की तरफ। जैसे ही आप रीडायरेक्ट हो जाते हैं तो वहाँ पर आप इस नंबर से चैट कर सकते हैं इससे बिना सेव किए। whatsapp की ट्रिक नंबर वन, अगर आप whatsapp ग्रुप से तंग आ चुके हैं और आप चाहते हैं कि कोई भी आपको किसी भी ग्रुप में ऐड ना करे तो ये कैसे पॉसिबल है, इस video में janiye। इसके लिए आपको सबसे पहले थ्री डॉट्स पर क्लिक करना है, उसके बाद सेटिंग्स पर, उसके बाद अकाउंट पर, देन प्राइवेसी पर। इसके बाद आप देख सकते हैं छठे नंबर पर ऑप्शन है ग्रुप्स का, आपने उस पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर तीन ऑप्शन है, आपने तीसरे ऑप्शन पर क्लिक करके नेक्स्ट पर क्लिक करना है। फिर आपने सब जितने भी आपके पास कॉन्टैक्ट्स हैं सबको सिलेक्ट करके और चेक वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो जितने भी आपके कॉन्टैक्ट्स हैं आप उनमें से आपको कोई भी किसी भी ग्रुप में ऐड नहीं कर सकता।